Hello and welcome back to my channel. आज हम लोग बनाएंगे Mutton curry. मैंने ख़रीदा है ये pre packed mutton curry cut. इस ये इन बोन है, फोर एट्टी रुपीज़ में ये फोर फिफ्टी ग्राम मिला है। मुझे लगा था करी कट यानी कि सिर्फ इसमें Mutton होगा, लेकिन ये विथ बोन है और काफ़ी बड़े-बड़े वाले पीसेस हैं, बड़े-बड़े वाले बोन्स हैं। तो इसका करी अच्छा बनेगा क्योंकि जो ग्रेवी होती है उसमें इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो हाफ़ के जी है, मैं यहाँ दो बड़े प्याज इसके लिए ले रही हूँ। मैंने दो बड़े प्याज कट किए, लेकिन मैंने डाला वन एंड हाफ़ प्याज क्योंकि बड़ा बड़ा प्याज था तो वो इनफ हो गया। तेल गर्म कर लेते हैं। तेल ज़्यादा नहीं डाला, मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ तो ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं होती है इसमें। डाल दिया जो अवेलेबल था, जीरा और मिर्च। आपके पास गरम मसाला अवेलेबल हो खड़े वाले तो वो डाल सकते हैं। जैसे कि मैं बता चुकी हूँ कि एयरबीएनबी में रह रही हूँ तो यहाँ जो भी अवेलेबल हैं चीज़ें मैं उसी से कोशिश करती हूँ कि खाना बना लूँ। और ये डाल दिया मैंने प्याज और फिर Mutton डाल दिया। इसको अच्छे से कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे जब तक कि पानी इसका पूरी तरह से निकल नहीं जाता। चूँकि ये फ्रोज़न था तो पानी उतना इसने नहीं छोड़ा, तो ये टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लगे इसको फ्राई होने में। धीमी आंच पे मैंने पकाया क्योंकि छोटा प्रेशर कुकर है, नीचे लग सकता है। ध्यान रखें अगर पतले बर्तन में आप Mutton बना रहे हैं तो लगातार चलाते रहें, नहीं तो Mutton लग जाएगा। अब दो बड़े चम्मच इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। ये भी प्री मेड पेस्ट है, यहाँ पे कोई भी मेरे पास ग्राइंडर वगैरह नहीं है। अब इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पूरी रॉ स्मेल जब चली जाएगी फिर मैंने डालना है इसमें नमक और फिर से इसको फाइव टू टेन मिनट्स के लिए फ्राई करेंगे। और गर्मी काफ़ी लग रही है, अंदर में कुकिंग होते समय गर्मी लगती है यहाँ पे। फिर मैंने डाल दिया इसमें थोड़ा Meat masala, coriander, red chilli powder डाला है और टर्मरिक डाला है और इसको मिला करके फिर अच्छे से फ्राई करेंगे। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स फिर धीमी आंच पे इसको अच्छे से फ्राई करना है और फिर पानी डाल के प्रेशर कुकर में सीटी लगा देना है। चूँकि बड़े-बड़े पीसेस थे तो मैंने अच्छे खासे इसको सात आठ विसल्स दिए हैं, तब जा कर के ये टेंडर हुआ है। ओवरऑल टेस्ट बहुत डिफरेंट था यहाँ पे। जो हम लोग नॉर्मली घर में Mutton खाते हैं उसका टेस्ट जो रहता है और यहाँ पे जो टेस्ट था वो बहुत ही डिफरेंट था। मे बी ये प्री कट और Packaged meat था इसीलिए टेस्ट डिफरेंट था, बट ओवरऑल अच्छा टेस्ट लगा, डिफरेंट लगा। आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं इस तरह के Meat पैकेजेस, बट बेटर है कि आप अगर लोकल मार्केट में मिलता है तो फिर वही ख़रीद के खाएं। Mutton बन के तैयार है, अब इसको राइस के साथ खाएंगे। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.